A sum lent out at simple interest amount rupees this in one year and 750 in 4 year, the sum of the uh, sum and the rate of interest per annum respectively are. तो अब देखो यहाँ पर आपको क्या क्या गिवन है, वन ईयर और फोर ईयर के लिए है। आपने पैसा वन ईयर के लिए इन्वेस्ट किया है और आपने पैसा फोर ईयर के लिए यहाँ पर इन्वेस्ट किया है। वन ईयर में आपका टोटल यहाँ पर बन रहा है सिक्स जीरो सेवन सिक्स और सेवन ईयर में यहाँ पर रिपीट होगा सेवन फाइव ज़ीरो फोर। ओवरऑल आप देखो यहाँ पर ईयर में डिफरेंस आपको यहाँ पर कितना मिल रहा है, ईयर में डिफरेंस है आपका थ्री ईयर का, और अमाउंट में यहाँ पर जो डिफरेंस है वो डिफरेंस आपको यहाँ पर दिखेगा, दैट मीन्स वो इंटरेस्ट आपका यहाँ पर ऐड हुआ होगा। तो यहाँ पर हम फोर्टीन से सिक्स को माइनस करेंगे तो यहाँ पर आपका आ जाएगा कितना, ये आपका एट आ जाएगा। फिर आपका नाइन, नाइन से सेवन जाएगा तो ये टू हो जाएगा, फाइव से यहाँ पर कैरी एक दे दिया था फोर बचा तो ये फोर आपका यहाँ पर आ जाएगा, और सेवन से सिक्स जाएगा तो यहाँ पर आपके पास वन। ओवरऑल आप देखेंगे कि four one four two eight ये आपको अमाउंट मिलेगा कितने, ये आपको अमाउंट मिलेगा थ्री ईयर में, ठीक है। अब देखो थ्री ईयर में इतना हमको मिल रहा है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक चीज़ यहाँ पे सोचो, अगर आपको ये इतना अमाउंट यहाँ पर मिला तो वन ईयर में हमने अगर निकालना हो तो क्या करेंगे, तो हम करेंगे एक्चुअली यहाँ पर इस तरीके से लिखते हैं three year is equal to one four two eight. तो वन ईयर में टोटल हमको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, वन ईयर की बात करें थ्री से डिवाइड कर देंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। फिर यहाँ पर ट्वेंटी टू हो जाएगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, कैरी वन बचेगा, सिक्स एटीन हो जाएगा, थ्री सिक्स जा एटीन। तो वन ईयर में आपको यहाँ पर मिलेगा कि फोर सेवेंटी सिक्स का इंटरेस्ट आया होगा, और जो आपका यहाँ पर ये वैल्यू है ये आपकी क्या है, फोर सेवेंटी सिक्स मतलब वन ईयर में था तो इसमें ऐड होगा, और उसने यही पूछा है राशि कितनी, तो राशि हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम ये सिक्स जीरो सेवन सिक्स से माइनस फोर सेवेंटी सिक्स एक, एक साल का इसमें से इंटरेस्ट माइनस कर देंगे तो मेरे पास ये कितना बचेगा, मेरे पास यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी फाइव सिक्स डबल जीरो, छप्पन सौ रुपये आएगा। अब देखो ये जो छप्पन सौ रुपये आपके पास आ गया, इस फिफ्टी सिक्स का हम क्या करेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालेंगे। देखो हमें टोटल ये वैल्यू पता चल गई, ये आपका क्या है, ये आपका प्रिंसिपल है और ये आपका यहाँ पर इंटरेस्ट है, मीन्स एस आई है। अब आपको रेट अगर निकालना हो तो आपको हमने क्या बोला था कि देखो आपको यहाँ पर पी आर टी और एस आई ये चार टर्म्स इसमें होते हैं। पी आपको यहाँ पर पता है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड है, आर हमको यहाँ फाइंड करना है, टाइम आपको पता है ये वन ईयर का टोटल था, और एस आई भी आपको फोर सेवेंटी सिक्स यहाँ पर पता है। तो अब यहाँ पर हम इसको लगा सकते हैं पी into R into T one upon hundred is equal to four seventy six, ठीक है। आई होप यहाँ बात ये क्लियर हो गई होगी। अब इसको नेक्स्ट हम फर्दर इसको सॉल्व करेंगे, फर्दर सॉल्व करने जाएंगे तो आपका ये क्या बनेगा, फाइव सिक्स, सॉरी आर की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे, आर इक्वल टू हो जाएगा four seven six into hundred, divide में आपके पास आ जाएगा फाइव सिक्स डबल जीरो और इंटू में वन, तो बात वही आ जाएगी। इसको यहाँ पर हम ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल कर सकते हैं, सेवन से माइनस करेंगे, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू बचेगा आपके पास फाइव, फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो सिक्सटी एट अपॉन एट, तो इसको हम यहाँ पर करेंगे सॉल्व, सिक्सटी एट अपॉन एट है, सॉल्व कीजिएगा तो कितना आएगा आपके पास, एट एट जा सिक्सटी फोर, बचेगा फाइव, फोर, पॉइंट लगा देंगे फोर्टी हो जाएगा, एट फाइव जा फोर्टी, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ जाएगा एट पॉइंट फाइव। तो आपका फिफ्टी सिक्स हंड्रेड और एट पॉइंट फाइव ऑप्शन नंबर यहाँ कौन सा, फर्स्ट नंबर करेक्ट हो जाएगा।